नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी। भारत को आंख दिखाने की कोशिश करने वाले जिनपिंग के चाइनीज ड्रीम्स चकनाचूर हो रहे हैं। भारतीय वायुसेना की ताकत बढ़ाने राफेल विमान भारत में लैंड करने वाले हैं। यही नहीं, हिंदुस्तान ने चीन पर दूसरी डिजिटल स्ट्राइक भी की है। भारत ने 47 चाइनीज ऐप्स पर प्रतिबंध लगाया है। भारत के अलावा रूस ने भी चीन को झटका देते हुए S-400 missile defence system की सप्लाई सस्पेंड कर दी है। यानी अब यह साफ है कि हिंदुस्तान के नेतृत्व में न्यू world order बन रहा है।
ये उभरते हुए न्यू world order की तस्वीर है, जहां चीन पर चारों तरफ से निशाना लग रहा है। रूस ने चीन को S-400 missile defence system की सप्लाई फिलहाल रोक दी है। भारत ने चीन के 47 और ऐप्स पर प्रतिबंध लगा दिया है। ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिणी चीन सागर पर चीन का दावा ठुकरा दिया है। यूरोपियन यूनियन ने कहा है कि चीन के साथ उसके न सिद्धांत मिलते हैं और न सियासत। America ने अपने यहां चीन का कॉन्सुलेट बंद कर दिया है। अब दुनिया ने कह दिया है कि उसे चीन की दादागिरी कतई मंजूर नहीं है। 21वीं सदी में साम्यवादी सम्राट शी जिनपिंग के ख्वाबों वाली दुनिया नहीं, सबको बराबरी का दर्जा देने वाले न्यू world order की रचना होगी।
If we want to have a free
अगर हम एक मुक्त 21वीं सदी चाहते हैं और वैसी 21वीं सदी नहीं चाहते जिसका ख्वाब शी जिनपिंग देख रहे हैं, तो चीन के साथ आंख बंद करके संबंध निभाने से ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अब हम चीन के साथ आंख मूंद कर रिश्ता नहीं निभा सकते, ऐसा करना असंभव है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने साफ कर दिया है कि हमें ऐसी रणनीति बनानी चाहिए जो अमेरिकी अर्थव्यवस्था और अमेरिकी जीवन शैली की हिफाजत कर सके। मुक्त विश्व को चीन के षड्यंत्र पर विजय पानी ही होगी।
free world must triumph over this new tyranny.
चीन अपनी आर्थिक ताकत और मिलिट्री पावर के दम पर दुनिया पर दादागिरी जमाना चाहता है। तिब्बत के पठार से लेकर साउथ चाइना सी तक लगभग हर दिन चीन की सेनाएं पावर प्रेजेंटेशन कर रही हैं। तानाशाह जिनपिंग ने चीन में अपनी बादशाहत ताउम्र कायम कर ली है। अब वो दुनिया का शहंशाह बनने का ख्वाब देख रहे हैं, मगर जिनपिंग के सपनों पर धड़ाधड़ मिसाइल अटैक हो रहा है। सबसे ताजा अटैक रूस और भारत ने किया है। रूस ने चीन को दुनिया के सबसे powerful missile defence system S-400 की सप्लाई रोक दी है।
S-400 को इस वक्त दुनिया का बेस्ट एयर डिफेंस सिस्टम कहा जा रहा है, जो 400 किलोमीटर दूर से मिसाइल अटैक रोक सकता है और आसमान में ये 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर ही हमलावर जहाज या मिसाइल को तबाह कर देता है। चीन को इस मिसाइल डिफेंस की एक यूनिट 2018 में मिल चुकी है, जिसे फिलहाल तिब्बत में तैनात किया गया है। चीन के खिलाफ दुनिया का यह एक्शन जरूरी हो गया था, क्योंकि चीन अपनी दादागिरी वाली नई विश्व व्यवस्था बनाना चाहता है, जो America के सुपर पावर स्टेटस के मुकाबले खड़ी होगी और अंत में उसका खात्मा कर देगी। इसीलिए 21वीं सदी में एक ऐसे world order की जरूरत है जहां पर किसी एक देश की दादागिरी न चले। इसके लिए आपको पहले मौजूदा world order को समझना होगा। मौजूदा world order की स्थापना 1945 में यानी दूसरे विश्व युद्ध के खात्मे के बाद हुई थी। उस वक्त दुनिया में दो सुपर पावर थी, एक तरफ America था तो दूसरी तरफ सोवियत संघ। देशों के बीच विवाद के चलते वर्ल्ड वॉर जैसी विभीषिका न हो, इसके लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। प्रभुत्व को लेकर सोवियत संघ और America के बीच कूटनीतिक खींचतान चलती रहती थी। सोवियत संघ को हराने के लिए 1972 में America ने चीन के साथ कूटनीतिक संबंध स्थापित किए, जिसके बाद America ने चीन को सोवियत संघ के बराबर साम्यवादी ताकत के तौर पर खड़ा किया और उसके विकास में योगदान दिया। 1991 में सोवियत संघ के विघटन के बाद दुनिया में एक ही सुपर पावर यानी America बचा, जिसने दुनिया के तमाम विवादों में संयुक्त राष्ट्र के बजाय सीधे दखल देना शुरू किया। 2008 की आर्थिक मंदी के बाद America और अन्य देशों की आर्थिक ताकत कम हुई और चीन एक बड़ी शक्ति के तौर पर उभरा, जिसने America के सुपर पावर स्टेटस को चुनौती देनी शुरू कर दी। सोवियत संघ के विकास में America का कोई योगदान नहीं था, लेकिन चीन को इतनी बड़ी ताकत बनाने में America का रोल सबसे इंपॉर्टेंट रहा। आज भी America चीन का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। चीन ने सबसे ज्यादा निर्यात America को ही किया है और यही America की सबसे बड़ी चिंता है। सोवियत संघ तो ऐसा दुश्मन था जो America से दूर था। सोवियत संघ के दरवाजे बाकी दुनिया के लिए बंद थे, मगर चीन तो अमेरिकी अर्थव्यवस्था की नस नस में समाया है।
Now, this isn't about containment.
ये कोई नई कंटेनमेंट पॉलिसी नहीं है। आप इस बात पर यकीन मत कीजिए कि यह बड़ी चुनौती है जिससे हमारा पहले सामना नहीं हुआ। सोवियत संघ के दरवाजे हमारे लिए बंद थे, लेकिन चीन तो पहले से ही हमारी सरहदों के भीतर घुसा हुआ है। ऐसे में हम इस चुनौती का सामना अकेले नहीं कर सकते। संयुक्त राष्ट्र, नाटो, G7 देश और G20 देश, ये सब हमारी साझा आर्थिक, कूटनीतिक और सैन्य शक्ति के प्रतीक हैं। और अगर हम साहस दिखाते हैं तो यकीनन हम मिलजुल कर इस चुनौती का सामना कर सकते हैं।
शायद अब समय आ गया है कि हम एक जैसी सोच रखने वाले देशों का नया समूह बनाएं, लोकतांत्रिक देशों का नया गठबंधन बनाएं। हमारे पास अब नए संसाधन हैं, हमें पता है कि हम ये कर सकते हैं।
We have the tools. I know we can do it.
New world order के लिए अब America और चीन में होड़ लगी है। America लोकतांत्रिक देशों का गठबंधन बनाना चाहता है तो चीन ऐसे देशों को साथ ला रहा है जहां लोकतंत्र नहीं है। चीन के खेमे में पाकिस्तान, उत्तर कोरिया, वेनेजुएला और ईरान जैसे देश हैं, तो America के साथ Britain, Canada, Australia, Japan, New Zealand, France और ताइवान जैसे मुल्क हैं। पिछले 3 दशकों में भारत, ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका जैसे देशों ने भी काफी तरक्की की है और अब वो नए world order में बराबर के साझेदार बनना चाहते हैं। भारत को किसी एक देश की दादागिरी मंजूर नहीं, फिर चाहे वो चीन हो या America.
I think the US
America को एक बहुध्रुवीय विश्व के साथ काम करना सीखना होगा। उसे ऐसी विश्व व्यवस्था से तालमेल बिठाना होगा जहां पर कई देश मजबूती से अपनी आवाज उठा सकें। अब America को उन गठबंधनों से आगे सोचना होगा जिनके साथ वो पिछली 2 पीढ़ियों से काम करता आया है।
over the last two generations.
विदेश मंत्री एस जयशंकर का बयान न्यू इंडिया की विदेश नीति को डिफाइन करता है। नया हिंदुस्तान दोस्ती करता है तो जमकर करता है, बराबरी से करता है। इसकी मिसाल ये तस्वीरें हैं। भारत ने ये डीजल इंजन बांग्लादेश को गिफ्ट किया है, जो इंडिया से दोस्ती का पैगाम लेकर ढाका पहुंचे। ये डीजल रेल इंजन इस बात की मिसाल है कि भारत जिस मल्टीपोलर वर्ल्ड की कल्पना करता है उसमें हर देश को बराबरी का दर्जा हासिल है। भारत ने हमेशा ही नेबरहुड फर्स्ट की नीति को तवज्जो दी है। हाल के दिनों में भारत ने अपने कई पड़ोसी देशों को मदद दी है। बांग्लादेश को 10 डीजल इंजन का तोहफा दिया गया। इसके अलावा मालदीव के लिए जल्द ही एक आर्थिक पैकेज का ऐलान होने वाला है। कोविड-19 से जूझ रहे मालदीव को भारत पहले ही 40 करोड़ डॉलर की आर्थिक मदद भेज चुका है। इसके अलावा भारत ने मालदीव को 6.2 टन दवाएं और 600 टन अनाज की मदद भी भेजी थी। भारत ने कोरोना काल में श्रीलंका को भी आर्थिक मदद दी है। श्रीलंका को भारत ने 40 करोड़ डॉलर की करेंसी स्वैप की सुविधा दी है। इसके अलावा 1.10 डॉलर अरब के करेंसी स्वैप की मदद पर भी भारत विचार कर रहा है। इसके अंतर्गत श्रीलंका की करेंसी के बदले में भारत उसे विदेशी मुद्रा देगा। भारत की इस मदद से श्रीलंका को विदेशी मुद्रा भंडार की कमी से निपटने में मदद मिलेगी।
यह तस्वीर भारत की दोस्ती की एक और मिसाल है। कोविड काल में जब भारत ने इजराइल से कोरोना टेस्ट जल्द से जल्द करने वाली तकनीक मांगी तो इजराइल ने अपने रक्षा मंत्रालय के रिसर्चर्स की एक टीम भारत भेज दी। इजराइल के रक्षा मंत्रालय के Directorate of Defence Research and Development की टीम को भारत में Defence Research and Development Organisation के साथ मिलकर काम करना है। दोनों देशों की टीम कोरोना की एक ऐसी रैपिड टेस्टिंग किट विकसित कर रही है जिसमें 30 सेकंड में रिजल्ट मिल जाएगा। दोनों देशों की टीम अब अपने रिसर्च के आखिरी दौर में है। भारत और इजराइल के बीच डिफेंस रिलेशंस भी काफी मजबूत है। भारत इजराइल के सैन्य उपकरणों का सबसे बड़ा खरीदार है। सोमवार को इजराइल से एक विशेष फ्लाइट आई जिसमें कोविड-19 से लड़ने के लिए बेस्ट इजरायली उपकरण भारत पहुंचे। इस फ्लाइट की अगुवाई खुद भारत में इजराइल के राजदूत रॉन मलका कर रहे थे।
Good morning, our dearest friends in India.
Bharat में मेरे मित्रों को गुड मॉर्निंग। मैं इजराइल से दिल्ली की इस फ्लाइट का नेतृत्व करने में गर्व महसूस कर रहा हूं। हम इस फ्लाइट में अपने देश के बेस्ट रिसर्च और शानदार वैज्ञानिक ला रहे हैं जो इजराइल के रक्षा मंत्रालय में काम करते हैं। इसके अलावा इस फ्लाइट में हमारे स्वास्थ्य मंत्रालय के एक्सपर्ट भी भारत आ रहे हैं। इजराइल के ये एक्सपर्ट भारत के DRDO और प्रधानमंत्री के रक्षा सलाहकार की टीम के साथ मिलकर काम करेंगे। हम कोविड-19 के रैपिड टेस्ट की खोज में जुटे हैं, जिससे कोविड-19 के टेस्ट के नतीजे बस कुछ सेकंड में आ जाएंगे।
Scientific advisor for Prime Minister and DRDO, trying to find rapid tests for COVID-19 that will give us results within seconds.
जिस वक्त चीन दुनिया पर अपनी दादागिरी जमाने की कोशिश कर रहा है, उस वक्त भारत अपनी दोस्ती की मजबूत दीवार से चीन की घेरेबंदी में जुटा है। गलवान में भारत ने दिखा दिया कि अगर दुश्मन ने आंखें भी तरेरी तो हिंदुस्तान उसका क्या हश्र करेगा। भारत के न्यू world order में दोस्ती भी जमकर होगी और दुश्मनी भी।
अभी रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे बिहार से आई कोरोना की बेहद ही डिस्टर्बिंग तस्वीर। लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले देखिए ओ my God.